चूरू के तारानगर से कांग्रेस प्रत्याशी नरेंद्र बुडानिया ने एग्जिट पोल को लेकर कहा कि सरकार की स्कीम को लेकर लोगों में उत्साह है, जिससे हर आम और खास को फायदा मिलने वाला है और गरीब नहीं चाहता कि कांग्रेस की सरकार जाए, इसलिए लोगों ने कांग्रेस पार्टी के पक्ष में जमकर वोट दिया। और क्या कुछ कहा, सुनिए।
जो, अ, मतदान प्रतिशत जिस तरह से बढ़ा, तो बीजेपी का दावा था कि बीजेपी अच्छे बहुमत के साथ में सत्ता में आएगी, लेकिन आज जो, अ, एग्जिट पोल है वो कुछ और ही परिणाम बता रहे हैं कि, अ, कांग्रेस के कहीं बढ़त बता रही है। तो परिणाम जो मतदान प्रतिशत है उसका कुछ असर रहेगा इन, अ, परिणामों में?
देखिए, एंटी इनकम्बेंसी होती है सरकार के खिलाफ, तब यदि हाई पोलिंग होती है तो नुकसान होता है। लेकिन राजस्थान में तो एंटी, एंटी इनकम्बेंसी थी नहीं, तो जितना हाई पोल हुआ है वो कांग्रेस के पक्ष में हुआ है और उन वार्डों में, उन बूथों पे ज्यादा हुआ है जहां कांग्रेस का पक्ष था। आज महिलाओं का मतदान ज्यादा हुआ है। अब बीजेपी कहती है कि महिलाओं का मतदान इसलिए ज्यादा हुआ है कि भी महिलाओं के साथ अन्याय हुआ है, लेकिन हमारा मानना यह है कि ऐसा नहीं है। कांग्रेस ने महिला का उत्थान के लिए, महिला के सशक्तिकरण के लिए जितना काम किया है और महिलाओं के लिए जो योजनाएं दी उन्होंने, उनकी योजनाएं घर घर तक पहुंची हैं। इसलिए महिलाओं ने बढ़ चढ़ करके भाग लिया है। मैं मेरे क्षेत्र की बता रहा हूं आपको कि मेरा ऐसा कोई गांव नहीं है जिसमें 100 से 200 महिलाएं नहीं आई हों मीटिंग के अंदर, जो कभी नहीं आती। बहुत से गांव ऐसे हैं जिसमें पहली बार महिलाएं आई हैं। तो महिलाओं ने जम के वोट दिया है, युवाओं ने जम के वोट दिया है और कर्मचारियों ने जम के वोट दिया है। इसलिए दिया है कि कांग्रेस की पॉलिसी जमीन तक पहुंची है।
तो ये थे नरेंद्र बुडानिया, जिन्होंने बताया कि आज जो चुनावी मूवमेंट भी उन्होंने बताया और साथ में कह रहे हैं कि दावा कर रहे हैं कि तीन दिसंबर को जैसे ही परिणाम आएंगे कांग्रेस पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ में सरकार बनेगी। जयपुर से दिनेश मेहरा के साथ मैं लोकेश सोला, sach bedhadak.